नमस्कार दोस्तों, शुक्र ग्रह का महाराशि परिवर्तन आज रात को हो रहा है और वो भी एक बजकर चार मिनट पर हो रहा है, यानी कि उनतीस नवंबर की रात से लेकर के और 25 दिसंबर तक शुक्र ग्रह तुला राशि में रहेंगे। अब इनका इस राशि में रहने से ज्योतिषीय समीकरण कैसे बदलेगा, ये जानकारी मैं आपको दूंगा, इसलिए वीडियो को पूरा और अंत तक आपको सुनना चाहिए। मैं आपको बताऊंगा चार राशियों के बारे में। आपने थंबनेल पढ़ा है, मेष, वृष, मिथुन और कर्क, जिसमें से दो राशियां ऐसी रहेंगी जो बहुत ज़्यादा चमकेंगी और दो राशि ऐसी रहेंगी कि जिनके लिए पत्थर की लकीर समझ लीजिए एक तरीके से ऐसा साबित होगी। ये आज की भविष्यवाणी। क्या होगा, कब होगा, कितने दिन के लिए होगा, कैसी परिस्थितियों में फल आपको प्राप्त होगा, ये पूरी जानकारी आप मैं आपको दूंगा, जुड़े रहिए। शुक्र ग्रह सौंदर्य प्रसारण के कारक हैं, बिना इनके सौंदर्य प्रसारण नहीं चल सकता, ये सत्य है। ये हैं तो प्रेम है, हमारी आगे की जनरेशन बढ़ती है। शुक्र है तो ज्ञान भी है, शुक्र है तो यहाँ पर इसको दक्षिण पूर्व दिशा का स्वामी भी माना जाता है। प्रेम का, वासना का, रूप सौंदर्य का, आकर्षण का, धन संपत्ति का, व्यापार का, ग्लैमर कॉस्मेटिक चीज़ों का, संगीत का, नृत्य का, गायन का, अभिनय का, सुगंधित पदार्थ का, इन सभी चीज़ों का कारक इसको माना जाता है। अब पूरे एक वर्ष के बाद लगभग शुक्र ग्रह खुद अपने घर में तुला राशि के अंदर आ रहे हैं। अब यहां पर 25 दिसंबर तक जब ये अपने घर में रहेंगे तुला राशि में, तो इसके फल बड़े महत्वपूर्ण रहेंगे। ये मैं भी आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को पूरा सुनना। शुरुआत करता हूं सबसे पहले मेष राशि से। आपकी जो राशि की जिम्मेदारी है वो आ जाती है मंगल ग्रह के पास, और शुक्र ग्रह का जो गोचर होगा वो सप्तम भाव पर होगा। जी हाँ, सेवंथ हाउस, जो कि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट घर होता है, दाम्पत्य जीवन का होता है, प्रेम सब जो रिलेशन होता है उसको देखा जाता है, साझेदार का होता है, दैनिक इनकम का होता है, पुलिस कलह कलेश मुकदमेबाजी से मुक्ति के लिए भी होता है।
और शुक्र के पास जिम्मेदारी पैसे की है, सेकंड हाउस की, परिवार की, और साथ में सेवंथ हाउस की है, और खुद सेवंथ हाउस में स्वयं राशि के होकर के बैठेंगे, यानी कि मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग भी बनेगा। इसलिए मैंने लिखा है कि हीरे जैसे चमकेगी किस्मत। उन दो राशियों में से एक राशि आपकी है जिससे मैंने अभी पर्दा उठाया। मेष वालों, आपके लिए अब ये 25 दिन बहुत निर्णायक हैं। ये 25 दिन आपसे कोई नहीं छीन सकता अगर आपने मेहनत अच्छे से कर ली, परिश्रम बढ़ा लिया। मैं आपको पूर्ण रूप से आश्वस्त कर रहा हूं, मैंने पूर्ण रूप से, जी हां, पूर्ण रूप से कि बहुत बेहतरीन फल आपको प्राप्त होगा, बहुत ज़्यादा उत्तम श्रेणी का फल प्राप्त होगा। बस आप थोड़ा सा मेहनत कर लीजिए। सीरियसली बता रहा हूं, आपकी किस्मत चमक जाएगी। आप याद रखोगे कि हाँ, ये किसने हमारे लिए भविष्यवाणी करी थी। इतना सुंदर समय है मालव्य नाम के महापुरुष राजयोग का, और ये राजयोग जल्दी से नहीं लौटता। इस राजयोग के फल को प्राप्त करने में ही पूरा एक वर्ष का हमारे को वेट करना पड़ता है। इसलिए दोस्तों, मेष राशि का फल मैंने भी आपको बताया, राजयोग का फल बताया, धन की, परिवार की, दाम्पत्य जीवन की ग्रह स्थिति बहुत अनुकूल होगी। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं नेक्स्ट राशि के विषय में, और वो रहेगी मिथुन। अब मिथुन के लिए क्या होगा, बड़ा महत्वपूर्ण फल रहेगा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण फल रहेगा। और वो इसलिए रहेगा मिथुन के दोस्तों क्योंकि आपके लिए जो गोचर होगा वो पंचम भाव पर होगा शुक्र का, और फिफ्थ हाउस संतान का होता है, बुद्धि उन्नति का होता है, नीति का होता है, विद्वानता का होता है, संतान सुख का होता है, आपकी मंत्रणा शक्ति का होता है, मनोरंजन का होता है, अकस्मात धन लाभ का होता है। इस घर के अंदर शुक्र ग्रह रहेंगे। वो बोलेंगे कि मैं तो इस घर का आबाद करूंगा, और शुक्र आपको अकस्मात पैसा भी दिलवाएंगे। अब आगे आने वाले 25 दिनों में शुक्र आपके जीवन को एक नई दिशा और दशा देने का भी काम करेंगे। आपको संतान से संबंधित जो परेशानी तनाव चल रही है उससे आपको बाहर निकालने का काम करेंगे, और आपको विशेष रूप से फिल्म लाइन से, ग्लैमर इंडस्ट्री से लाभ दिलवाने का काम करेंगे। ये वो राशि है जिसके लिए मैंने लिखा है पत्थर की लकीर साबित होगी। जी हाँ, ये भविष्यवाणी।
यानी कि आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। अभी हमारी दो राशियों की चर्चा हो गई है। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं तीसरी राशि, और उस तीसरी राशि का जो नाम रहेगा वो है कर्क। अब कर्क के दोस्तों आपके लिए ये जो फल मैं आपको बताऊंगा ये रहेगा हीरे जैसी चमकेगी किस्मत के अधीन, यानी कि जो आपने दो राशियों का नाम थंबनेल में पढ़ा है उसमें से ये दूसरी है। अब ऐसा क्यों होगा? उसका कारण है, और कारण क्या है कि आपकी कर्क राशि से चतुर्थ भाव में गोचर हो जाएगा शुक्र का, बड़ा सुंदर गोचर होगा। मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग बनेगा। बड़ी मुश्किलों से राजयोग बनता है, बड़ा महत्व रखता है ये राजयोग। और लाभेश होकर के शुक्र आपके सुख साधन, प्रॉपर्टी, वाहन, जमीन जायदाद के घर में रहेंगे, चतुर्थ भाव पे रहेंगे, मन के घर पे रहेंगे। यानी कि इस घर में शुक्र का रहना, चतुर्थ भाव पर रहना आपको ऐश्वर्य युक्त करेगा, आपको सुंदर आकृति देगा, उच्च स्तरीय आपको जीवन यापन देगा, शैली देगा, भूमि से जमीन, मकान, जायदाद से आपको लाभ देगा, परोपकार देगा, आपको प्रतिष्ठा देगा और माता के पक्ष से आपको विशेष रूप से लाभ भी देगा, सुख प्राप्त करवाएगा। और उसका कारण यह है कि ये माँ के स्थान में रहेगा, लाभेश होकर के रहेगा, राजयोग बना करके रहेगा। इसलिए मैं कह सकता हूं कि आपकी जो ग्रह स्थिति होगी कर्क राशि में वो बहुत अच्छी बनेगी, बहुत उन्नतिवर्धक बनेगी। इसमें किसी प्रकार का किंतु परंतु और दो मत नहीं है। मैं आपसे बात करना चाहता हूं अब नेक्स्ट राशि की, और उस राशि का नाम रहेगा दोस्तों वृषभ। ये वो राशि है जिसके लिए नियम लग रहा है पत्थर की लकीर, ये भविष्यवाणी साबित होगी। अब ऐसा इसलिए मैंने बोला कि वृष राशि से शुक्र ग्रह का गोचर छठे भाव पर हो जाएगा। छठा भाव ज्योतिष में रोग, चोट, शत्रु बाधा का होता है, पुलिस के इस मुकदमे का कष्ट का होता है। पर इस घर में ये स्वयं राशि के होकर के गोचर करेंगे, किसी और के घर में नहीं, अपने घर में रहेंगे। तो आप गुणवान हो जाओगे, आपको सम्मान भी प्राप्त होगा, आपको भूमि सवारी का भी सुख प्राप्त होगा, आप गुप्त युक्तियों से धन अर्जित करोगे, ऐसा योग बनेगा।
और साथ में अगर चंद्र शुक्र की युति हुई तो फिल्म लाइन से, पानी से आपको विशेष रूप से लाभ प्राप्त होगा। अब यहां पर शत्रुओं से थोड़ा अलर्ट रहना पड़ेगा और उसका कारण है कि छठे भाव में शुक्र है। ये मैं आपको पूर्ण रूप से कह देना चाहता हूं। दोस्तों, ये हैं वो चार राशियां जिनके बारे में मैंने भी आपसे चर्चा करी। यदि आप भी Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ या व्रत लेना चाहते हैं तो मुझे संपर्क कर सकते हैं। एक बार फिर आपके बीच में उपस्थित हूँगा। रुद्राक्ष लेने के लिए भी संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।